जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, कार्तिक पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाने वाला दीपावली का बहुत ही विशेष महत्व है। माता लक्ष्मी की इस दिन आराधना की जाती है। इस बार ये पर्व 27 अक्टूबर रविवार के दिन मनाया जाएगा। कार्तिक महीने के आरंभ से ही इस त्यौहार की तैयारियाँ शुरू होने लगती हैं। सुख समृद्धि की कामना करने के लिए हर इंसान दीपावली पर अपने घर की साफ सफाई करता है ताकि धन की देवी लक्ष्मी उनके घर में वास करे और उनकी आर्थिक परेशानियों को दूर करे। ऐसा माना जाता है कि माँ लक्ष्मी का वास उन घरों में नहीं होता है जहाँ पर गंदगी और अशुभ चीज़ें होती हैं। माँ लक्ष्मी को साफ सफाई बेहद पसंद है। ज्योतिष और वास्तु के अनुसार भी दीपावली पर घर में टूटी फूटी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि घर पर ऐसी कौन सी चीज़ें आपको नहीं रखनी चाहिए जिनसे माता लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाती हैं, या आपको कौन सी वो दस चीज़ें घर से निकाल फेंकनी चाहिए जिनसे आपको आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। नंबर एक, टूटे हुए शीशे की चीज़ें। दोस्तों, यदि आपके घर में घर के किसी कोने का कांच टूटा हुआ है, खिड़की का कांच टूटा हुआ है, घर का मिरर टूटा हुआ है, कांच के बर्तन टूटे हैं या फिर उनमें तरेड़ भी आई हुई है तो वो घर में नहीं रखने चाहिए। उन्हें तुरंत घर से बाहर निकाल देना चाहिए। इसकी जगह नया शीशा लगवाएं, नए बर्तन लेकर आएं। घर पर टूटा शीशा बहुत ही अशुभ माना जाता है। नंबर दो, खंडित मूर्तियाँ। दोस्तों, कभी भी भूलकर किसी भी देवी देवता की खंडित मूर्ति या तस्वीर की पूजा नहीं करनी चाहिए और ना ही घर में रखना चाहिए। दुर्भाग्य को दूर करने के लिए दीपावली से पहले ऐसी फोटो मूर्तियों को घर से दूर पवित्र स्थान पर ले जाकर दबा देना चाहिए। नंबर तीन, खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान है जैसे रेडियो, फ्रिज या माइक्रोवेव, अगर ये चीज़ें पूरी तरह से ख़राब हैं तो उन्हें घर से बाहर निकाल दें और या फिर अगर ठीक करवाने लायक हैं तो उन्हें ठीक करवा कर आप दिवाली से पहले दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़राब पड़े हुए ये इलेक्ट्रॉनिक सामान आपकी सेहत और सौभाग्य दोनों के लिए अशुभ साबित होते हैं। नंबर चार, बंद घड़ी। दोस्तों, वास्तु के अनुसार घड़ी आपके प्रगति का प्रतीक होती है। ऐसे में अगर घड़ी बंद हो जाए या टूट जाए तो आपकी उन्नति में बाधक साबित होती है। इसलिए यदि घर में खराब घड़ी है या टूट गई है तो उसे दिवाली से पहले घर से निकाल दें, उसकी जगह नई घड़ी का इस्तेमाल करें।
नंबर पाँच, पुराने पड़े जूते चप्पल। दिवाली के त्यौहार से पहले घर की साफ़ सफाई करते समय अपने पुराने जूते चप्पल जिनका उपयोग आप नहीं करते हैं, जिन्हें आप इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन्हें घर से बाहर करना ना भूलें। फटे पुराने जूते चप्पल घर में नकारात्मकता को जन्म देते हैं, दुर्भाग्य को बढ़ाते हैं। नंबर छः, छत के हिस्से की सफाई। दोस्तों, इस दिवाली से पहले घर की छत साफ ज़रूर करें और पहले से पड़े हुए कूड़े कबाड़ या फिर यूज़ में ना आने वाले सामान को आप घर की छत से हटा दें। नंबर सात, टूटे हुए बर्तन। दोस्तों, कभी भी घर में टूटे हुए बर्तनों का उपयोग नहीं करना चाहिए। इस दिवाली आप ऐसे सभी बर्तन जिनका आप लंबे समय से इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं या फिर टूटे हुए हैं, उन्हें घर से ज़रूर बाहर फेंक दें। ये घर में लड़ाई का कारण बनते हैं, घर में दुख दरिद्रता आती है। नंबर आठ, टूटी हुई तस्वीरें। दोस्तों, यदि घर में कोई टूटी हुई तस्वीर हो तो उसे भी घर से बाहर कर दें। वास्तु के अनुसार टूटी हुई तस्वीरें घर का वातावरण प्रभावित करती हैं, नेगेटिविटी इससे घर में आती है। नंबर आठ, टूटा हुआ फर्नीचर। वास्तु के अनुसार घर में टूटा हुआ फर्नीचर रखना अशुभ माना जाता है। घर का फर्नीचर एकदम सही हालत में होना चाहिए, इस्तेमाल करने की हालत में होना चाहिए। वास्तु के अनुसार घर में पड़ा टूटा हुआ फर्नीचर घर में नकारात्मकता को जन्म देता है। नंबर दस, टूटा हुआ दर्पण। दोस्तों, टूटा हुआ मिरर, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, घर में टूटा हुआ कांच कभी भी ना रखें। टूटा हुआ कांच बहुत ही अशुभ माना जाता है, नकारात्मक ऊर्जा को ये जन्म देता है और परिवार के सदस्यों को मानसिक तनाव का सामना करना पड़ता है, इसलिए घर में टूटा हुआ शीशा बिल्कुल ना रखें। तो दोस्तों, ये थी वो दस चीज़ें जो आपको दीपावली से पहले आपको अपने घर से बाहर निकाल फेंकनी है। ये दस चीज़ें आपके घर में नकारात्मकता को जन्म देती हैं और घर में माँ लक्ष्मी कभी वास नहीं करती। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय।